मैं मरा जा रहा हूँ सोच अध्यापक, स्कॉलर्स, विद्यार्थी सभी दुखी हुए और वह रो भी पड़े थे कि कह सरस्वती ने मुझे बतलाया। एक डेढ़ घंटे के संघर्ष के बाद रेतीली ज़मीन पैरों को लगी, खड़े होकर चलने लगा। अंदर जाने वाला पानी नीचे और बाहर आने वाला पानी ऊपर आता जाता देख मैंने गौर किया और तट पर आ गया। लेकिन तट पर आने के बाद कदम उठाकर कदम रख नहीं पाया। मैं वहीं बैठ गया, धीरे से लेट गया। सभी ने सोचा मैं मर गया। दो फलांग की दूरी पर आ गिरा था। लाइट हाउस के पास स्थित क्लासमेट्स लेडीज ही नहीं, वेणु भी वहां आया। वेणु पैंट और शर्ट लेकर आया। सभी ने आतुरता से देखा, आदर के साथ पहल की। मेरे क्लासमेट्स उतनी आत्मीयता को दिखाते और बोलते देख बहुत तृप्ति हुई। आमतौर पर वह अलगाव दिखाते हैं। मैंने पैंट और शर्ट पहन लिया, किंतु चलना मुश्किल हो रहा था। समुद्र में उतरने से पहले से ज़्यादा शरीर में रेत चिपकी हुई थी। पैर ज़मीन पर टिक नहीं रहे थे। चलते हुए शरीर कांप रहा था। क्लासमेट्स रतैया और रामकृष्णा दोनों ही कम्मा जाति के थे। उनके कंधों पर हाथ धरकर चलते हुए सभी जहां पर थे वहां तक आने पर थोड़ी शक्ति लौटी, लेकिन खड़ा ना हो रह पाने के कारण वहीं बैठ गया। क्या हुआ कह लेक्चरर कृष्णमूर्ति ने पूछा। मैंने भूल की है, मैंने कबूला। चलो किसी तरह किनारे पर आ गए हैं के कहने पर जोगाराव ने पहल करते हुए मर जाता तो समुद्र खुश होता कहा। मेरी मृत्यु की कामना कर रहे हैं, मैंने क्या अपराध किया है, आपका मैंने क्या बिगाड़ा है सर? मैंने प्रश्न किया। तुम्हारा TELUGU डिपार्टमेंट में ऑनर्स कोर्स करने में दाखिला लेना ही बहुत बड़ा अपराध है। मुझे क्षमा कीजिए सर, मैं तुम्हें क्षमा नहीं करूंगा। अधिकांश लोगों को लेक्चरर की बातें बुरी लगीं, किंतु कोई कुछ नहीं बोला। सरस्वती उस स्थान पर दिखाई नहीं दी। किसी पेड़ के नीचे पहुंचकर रोती रही होगी।
यह लेक्चरर, वह हेड और उस पंडित ने मिलकर टेलीग्राम दिया होगा। यह संदेह मुझे बना ही रहा, लेकिन प्रमाणित करने का अवसर नहीं था। मित्र आ पहुँचे थे। रोते हुए मत बैठो, चलो आओ खाना खा लेते हैं कह मुझे समझाया। मुझे इच्छा ही नहीं थी, फिर भी मेस के लिए निकल पड़ा। तुम कुछ भी पढ़ाई नहीं कर रहे हो, ना जाने कल कैसे परीक्षा लिखोगे। मुझे समझाया। क्या पढ़ना है कुछ पता नहीं है, उसके लिए सिलेबस नहीं है, पाठ्य पुस्तकें नहीं हैं, पाठ्यांश नहीं है। तीन साल पढ़ी हुई पढ़ाई के संस्कार बल से पर्चा देना है। लिख सकता हूँ, लेकिन मेरी माँ मर गई है या जीवित ही है, कोई भी समाचार नहीं मिला। माँ नहीं है सोचने पर मैं शव के बराबर हूँ। वह जीवित ही रहे तो मैं इस दुनिया से ही कबड्डी खेल लूँगा। जो होगा सो होगा। चलिए मेस को चलते हैं। सारे मित्र मेरे साथ हैं। भोजन करते समय भात के हर दाने में माँ की छवि दिखाई दे रही थी। मेरा सारा शरीर अब माँ का दिया हुआ मुझे दान है, उसका पुण्य फल ही है। मुझे अपने को देखते हुए मेरी माँ ही दिखाई दे रही थी। मैं भी जीवित ही हूँ, मेरी माँ भी जीवित ही रही होगी। मेस से आकर रूम में जा मैं सो गया। बड़ी गहरी नींद आ गई थी। मुझे डर नहीं है। मुझे लगा कि मेरी माँ ही आकर मुझे सुला गई है। पता नहीं क्यों तीन दिनों की थकावट और अशांति अचानक से खत्म हो गई। अच्छी तरह नींद आ गई, वह भी सुख निद्रा थी।